नमस्कार दोस्तों, मैं विकास त्रिवेदी आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, polity की पिछली क्लास में हम लोगों ने भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत के बारे में जानकारी की थी। उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज का हमारा चैप्टर है भारतीय संविधान की अनुसूचियाँ। दोस्तों, भारतीय संविधान की अनुसूचियाँ हमारे एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। इनसे सभी परीक्षाओं में एक ना एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, शुरू करते हैं आज के अपने चैप्टर भारतीय संविधान की अनुसूचियाँ। तो सबसे पहले भारत के मूल संविधान में कुल कितनी अनुसूचियाँ थी? तो दोस्तों, भारत के मूल संविधान की बात करें, मूल संविधान में आठ अनुसूचियाँ थीं। और अगर वर्तमान की बात की जाए कि वर्तमान में संविधान में कितनी अनुसूचियाँ हैं, तो बारह। क्वेश्चन ऐसे सीधा आता है कि संविधान में कितनी अनुसूचियाँ हैं, तो इसका आंसर बारह होगा। और अगर पूछता है कि मूल संविधान में कितनी अनुसूचियाँ हैं, तो आठ। तो दोस्तों, सबसे पहले हम प्रथम अनुसूची के बारे में जानकारी कर लेते हैं कि प्रथम अनुसूची में क्या है। तो दोस्तों, प्रथम अनुसूची, इसमें भारतीय संघ के घटक राज्यों एवं संघ शासित क्षेत्रों का, उनके नामों एवं उनकी सीमाओं का उल्लेख है। दोस्तों, प्रथम अनुसूची जो है उसमें भारतीय संघ के घटक राज्यों, जो भारतीय भारत के राज्य हैं, उनके बारे में, उनकी सीमाओं के बारे में, उनके नामों तथा उनके क्षेत्रों के बारे में वर्णन किया गया है। और संघ शासित प्रदेश या जो अर्जित किए हुए, कभी-कभी यहाँ पर संघ शासित की जगह अर्जित किए हुए प्रदेश लिख के आता है। तो जैसे अर्जित किए हुए प्रदेश जैसे पांडिचेरी, गोवा, पांडिचेरी को जैसे पुर्तगालियों से आज़ाद कराया गया था, तो ये अर्जित क्षेत्र हैं। तो प्रथम अनुसूची में इसमें भारतीय संघ के घटक राज्यों एवं संघ शासित क्षेत्रों का, उनके नामों एवं उनकी सीमाओं का उल्लेख किया गया है प्रथम अनुसूची में। दोस्तों, उसके बाद द्वितीय अनुसूची, द्वितीय अनुसूची में इसमें भारतीय राज्य व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारियों, दोस्तों इसमें भारतीय राज्य व्यवस्था के जो विभिन्न पदाधिकारी होते हैं उनको प्राप्त होने वाले वेतन, भत्ते, इन सभी के बारे में उल्लेख किया गया है। दोस्तों, अगर इसके बात की जाए कि इसमें जो पदाधिकारी हैं ये कौन-कौन से पदाधिकारियों को वेतन भत्ते के बारे में बारे में उल्लेख किया गया है, तो द्वितीय अनुसूची में जैसे राष्ट्रपति, राज्यपाल, लोकसभा का अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यसभा का सभापति और दोस्तों विधान परिषद के सभापति, और अगर बात की जाए तो दोस्तों इसके अंतर्गत उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों और भारत का नियंत्रक महालेखा परीक्षक, इन सभी के वेतन भत्ते और पेंशन के बारे में उल्लेख किया गया है। दोस्तों किसके बारे में? राष्ट्रपति और लोकसभा अध्यक्ष, राज्यसभा का सभापति और उसके बाद में कहा जाए उच्चतम या उच्च न्यायालय के न्यायाधीश और नियंत्रक महालेखा परीक्षक, इन सभी के बारे में इनकी वेतन भत्ते और पेंशन का उल्लेख किया गया है। तो दोस्तों पहले, पहली अनुसूची में भारत के जो संघ राज्य हैं और जो के, जो केंद्र शासित प्रदेश हैं, इन सभी के बारे में क्षेत्रों और उनके नाम के बारे में उल्लेख है। दूसरी अनुसूची में भारतीय राज्य व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारियों के वेतन भत्ते और पेंशन से। दोस्तों सीधा क्वेश्चन आता है कि द्वितीय अनुसूची किससे संबंधित है, तो वेतन भत्ते और पेंशन से भारतीय राज्य व्यवस्था के विभिन्न पदाधिकारियों से। उसके बाद तृतीय अनुसूची की अगर हम बात करें तो तृतीय अनुसूची में विभिन्न पदाधिकारियों के द्वारा ले ली जाने वाली शपथ। दोस्तों तीसरी अनुसूची में ये शपथ वर्ड, तीसरी अनुसूची में शपथ दी गई है। दोस्तों ये शपथ किसकी होती है? जैसे मंत्री, उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं, इन सभी के पद ग्रहण के समय ली जाने वाली शपथ का उल्लेख किया गया है। तो द्वितीय अनुसूची में वेतन भत्ते हैं, तृतीय अनुसूची में शपथ है। उसके बाद दोस्तों चौथी अनुसूची देखते हैं। दोस्तों चौथी अनुसूची, इसमें विभिन्न राज्यों तथा संघीय क्षेत्रों की राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का वर्णन दिया गया है। दोस्तों चौथी अनुसूची में विभिन्न राज्यों तथा संघीय क्षेत्रों की राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का वर्णन दिया गया है। अगर उसके बाद हम पांचवी अनुसूची की बात करें तो इसमें विभिन्न अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में उल्लेख दिया गया है। दोस्तों इसमें पांचवी अनुसूची में विभिन्न अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में उल्लेख दिया गया है। उसके बाद छठी अनुसूची हमारी, इसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं। तो दोस्तों छठी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। दोस्तों इन अनुसूचियों से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। उसके बाद सातवीं अनुसूची, इसमें केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों का बंटवारा दिया गया है। सातवीं अनुसूची में केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों का बंटवारा दिया गया है। इसके अंतर्गत तीन सूचियां हैं दोस्तों। सबसे इंपॉर्टेंट इन्हीं इन्हीं सूचियों से क्वेश्चन बनता है एग्जामों में। जो सातवीं अनुसूची के अंदर तीन सूचियां आती हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। दोस्तों सातवीं अनुसूची में केंद्र राज्य संबंधों के बीच शक्तियों का बंटवारा दिया गया है और इसके अंतर्गत तीन सूचियां आती हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। अब दोस्तों संघ सूची के बारे में सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि संघ सूची में क्या दिया हुआ है। दोस्तों संघ सूची, इस सूची में दिए गए विषय पर केंद्र सरकार कानून बनाती है। दोस्तों संघ सूची में वो विषय दिए गए हैं जिन पर केंद्र सरकार कानून बनाती है। और संविधान के लागू होने पर इसमें सत्तानवे विषय थे। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इस लाइन से बनता है दोस्तों कि वर्तमान में कितने हैं या मूल संविधान में कितने थे। तो सत्तानवे विषय अगर संविधान के लागू होने के समय संघ सूची में सत्तानवे विषय थे, वर्तमान में सौ विषय हैं। उसके बाद दोस्तों देखते हैं राज्य सूची। संघ सूची आप जानते हैं कि केंद्र सरकार नियम बनाती है और राज्य सूची में राज्य सरकार कानून बनाती है और राष्ट्रीय हित से संबंधित होने पर इसमें केंद्र सरकार भी कानून बना सकती है। राज्य केंद्र जो संघ सूची है दोस्तों उसमें केवल केंद्र सरकार ही कानून बना सकती है, जबकि राज्य सूची में राज्य सरकार कानून तो बनाती है, लेकिन अगर राष्ट्रीय हित से संबंधित होने पर केंद्र सरकार भी कानून बना सकती है। और संविधान के लागू होने के समय इसमें छाछठ विषय थे। दोस्तों अभी आप लोगों ने देखा कि संविधान के लागू होने पर संघ सूची में सत्तानवे विषय थे, वर्तमान में सौ विषय हैं। और राज्य सूची में संविधान के लागू होने के समय छाछठ विषय थे, वर्तमान में इकसठ विषय हैं। तो दोस्तों ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं समवर्ती सूची। दोस्तों जब हम लोगों ने विदेशी स्रोत के बारे में चर्चा की थी तभी हमने आपको बताया था कि समवर्ती सूची का प्रावधान कहाँ से लिया गया है। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के संविधान से समवर्ती सूची का प्रावधान लिया गया है। ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया के संविधान से समवर्ती सूची का प्रावधान लिया गया है। उसके बाद दोस्तों समवर्ती सूची में कौन कानून बनाता है? दोस्तों समवर्ती सूची इसके अंतर्गत दिए गए विषय पर केंद्र एवं राज्य दोनों सरकारें कानून बना सकती हैं, परंतु कानून के विषय समान होने पर केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया कानून ही मान्य होता है। दोस्तों इसमें केंद्र एवं राज्य दोनों सरकारें कानून बना सकती हैं, परंतु कानून के विषय समान होने पर केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया कानून ही मान्य होता है। और केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया कानून जब तक केंद्र सरकार कानून नहीं बनाती तब तक तो राज्य सरकार के कानून से ही चलता है, लेकिन जिस समय केंद्र सरकार कानून बनाएगी उसी समय से राज्य सरकार का कानून खत्म हो जाएगा दोस्तों। तो राज्य सरकार द्वारा बनाया गया कानून केंद्र सरकार के कानून बनाने के साथ ही समाप्त हो जाता है। दोस्तों यही अभी जो हमने बताया वही चीज़ नीचे लिखी हुई है कि राज्य सरकार द्वारा बनाया गया कानून केंद्र सरकार के कानून बनाने के साथ ही समाप्त हो जाता है। उसके बाद दोस्तों संविधान के लागू होने के समय समवर्ती सूची में सैंतालीस विषय थे, वर्तमान में बावन। तो दोस्तों ये चीज़ बहुत अच्छे से याद कर लेना कि संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो दोस्तों संविधान लागू होने के समय इसमें सत्तानवे विषय थे, इसमें छाछठ विषय थे, और अगर हम समवर्ती सूची की बात करें तो इसमें सैंतालीस विषय थे। अब अगर वर्तमान की बात करें तो इसमें सौ विषय हैं, इसमें इकसठ हैं और इसमें बावन हैं। ये सारणी बनाकर आप लोग ऐसे याद कर लेना कि किस टाइम ये लागू होने के समय की बात है और ये वर्तमान की। दोस्तों इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है।
उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं कि आठवीं अनुसूची। दोस्तों आठवीं अनुसूची, इसमें भाषाओं का उल्लेख किया गया है। तो दोस्तों हमारे संविधान में जो आठवीं अनुसूची है इसमें भारत की 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है। मूल रूप से जब आठवीं अनुसूची में चौदह भाषाएँ थीं, अगर जब संविधान लागू हुआ था तो इसमें दोस्तों चौदह भाषाएँ थीं। इक्कीसवें संविधान संशोधन, दोस्तों इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ, इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ को हुआ और इसमें पंद्रहवीं भाषा सिंधी जोड़ी गई, पंद्रहवीं भाषा सिंधी जोड़ी गई। इक्कीसवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ सड़सठ में जो हुआ उससे सिंधी भाषा को जोड़ा गया। और मूल रूप से आठवीं अनुसूची में चौदह भाषाएँ थीं, वर्तमान में बाईस भाषाएँ हैं। तो दोस्तों इक्कीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ के द्वारा सिंधी को जोड़ा गया। उसके बाद आगे देखते हैं तो दोस्तों सिंधी को जोड़ा जाने के बाद भारतीय संविधान में पंद्रह भाषाएँ हो गई। उसके बाद इकहत्तरवें संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ बानवे में हुआ दोस्तों, इकहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे, इसके द्वारा तीन भाषाएँ जोड़ी गई। दोस्तों इसके द्वारा तीन भाषाएँ जोड़ी गई इकहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा। तो इसकी ट्रिक यह है दोस्तों, कौन कौन सी भाषाएँ जोड़ी गई? नमक, नमक से मतलब दोस्तों ना से हो जाता है नेपाली भाषा जोड़ी गई, माँ से मणिपुरी जोड़ी गई और का से कोंकणी। तो दोस्तों इकहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा नमक जोड़ा गया और जिसमें नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी। तो इससे दोस्तों ये तीन भाषा जोड़ा जाने से अभी अगर इसको तीन प्लस कर दे तो अट्ठारह भाषाएँ हो गई हमारे संविधान में इकहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा। तीन भाषाएँ कौन सी? नमक, नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी। दोस्तों ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो अभी दोस्तों हमारे संविधान में अट्ठारह भाषाएँ हो गई। उसके बाद दोस्तों बानवे में संविधान संशोधन अधिनियम जो 2003 में हुआ, बानवेवां संविधान संशोधन जो 2003 में हुआ, इसके द्वारा संविधान में चार और भाषाएँ जोड़ी गई। तो दोस्तों 18 हो गई थी और चार भाषाएँ जोड़ी गई तो बराबर 22 भाषाएँ हो गई हमारे संविधान में। अगर वर्तमान की बात करें तो हमारी आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं का उल्लेख है और इन 22 भाषाओं में दोस्तों अंग्रेजी का उल्लेख नहीं है। और अगर ये चार भाषाएँ कौन सी जोड़ी गई तो दोस्तों महेंद्र सिंह धोनी का बल्ला, महेंद्र सिंह धोनी का बल्ला, एम से मैथिली और एस से संथाली और डी से डोंगरी और बल्ले से बोडो। दोस्तों महेंद्र सिंह धोनी का बल्ला, तो मैथिली, संथाली, डोंगरी और बोडो दोस्तों बानवे संविधान संशोधन 2003 के द्वारा संविधान में जोड़ी गई और इससे हमारी वर्तमान में 22 भाषाएँ हो गई हैं। उसके बाद दोस्तों हम नौवीं अनुसूची पर चलते हैं। नौवीं अनुसूची दोस्तों संविधान में यह अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ी गई। दोस्तों ये पहला संविधान संशोधन था, इसलिए नवी अनुसूची से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यही पूछे जाते हैं कि नवी अनुसूची किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ी गई और इस अनुसूची में कितने अधिनियम हैं और यह अनुसूची किससे संबंधित है। तो दोस्तों नवी अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन, पहला संविधान संशोधन दोस्तों उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ, इसके द्वारा नवी अनुसूची जोड़ी गई और वर्तमान में नवी अनुसूची में दो सौ चौरासी अधिनियम हैं। वर्तमान में नवी अनुसूची में दो सौ चौरासी विषय हैं और इसके अंतर्गत राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख किया गया है। दोस्तों नवी अनुसूची में राज्य द्वारा संपत्ति के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख किया गया है और दोस्तों नवी अनुसूची के जो अधिनियम हैं इन्हें न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। दोस्तों नवी अनुसूची के विषयों को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। उसके बाद दोस्तों हम अपनी दसवीं अनुसूची पर चलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनता है कि दसवीं अनुसूची किससे संबंधित है, तो दल बदल। दोस्तों दस से दल बदल सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, क्योंकि दस से दल बदल याद रखना, और यही आता है कि दल बदल किस अनुसूची में है, तो दसवीं अनुसूची में दल बदल है। और ये दसवीं अनुसूची बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के द्वारा जोड़ी गई। दोस्तों नवी अनुसूची पहले संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा जोड़ी गई और दसवीं अनुसूची बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के द्वारा जोड़ी गई और दसवीं अनुसूची में दल बदल से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख करती है। उसके बाद दोस्तों ग्यारहवीं अनुसूची, ये भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। जो अनुसूचियां दोस्तों बाद में जोड़ी गई हैं यह परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनसे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अनुसूची नौ, अनुसूची दस, ग्यारह और बारह, इन चार अनुसूचियों से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और उसके बाद अनुसूची आठ और सात, ये अनुसूची ऐसे हैं दोस्तों, इनसे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी आप U P double S C P E T का एग्जाम होगा, उसमें भी आप इस अनुसूची के चैप्टर से देखना है, एक ना एक क्वेश्चन जरूर बनेगा। तो ग्यारहवीं अनुसूची दोस्तों अगर वर्तमान में बात करें तो ग्यारह ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस विषय हैं और ये दोस्तों उनतीस विषय जो हैं ये पंचायती राज की जो संस्थाएँ हैं उनको कार्य करने के लिए प्रदान किए गए थे। और यह अनुसूची ग्यारहवीं अनुसूची संविधान में तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा जोड़ी गई। दोस्तों तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ? उन्नीस सौ तिरानवे में, और इसी के द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। उसके बाद दोस्तों ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज की संस्थाओं को कार्य करने के लिए उनतीस विषय प्रदान किए गए हैं। दोस्तों याद रखना, ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय दिए हुए हैं? उनतीस। उसके बाद बारहवीं अनुसूची, दोस्तों बारहवीं अनुसूची में यह अनुसूची संविधान में चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे में जोड़ी गई। दोस्तों जो ग्यारहवीं अनुसूची थी वो तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा जोड़ी गई थी और बारहवीं अनुसूची संविधान में चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा जोड़ी गई। और इसमें शहरी या नगरीय क्षेत्रों के लिए स्थानीय स्वशासन संस्थाओं को कार्य करने के लिए 18 विषय। दोस्तों ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस विषय और नगरीय सुशासन की व्यवस्था के लिए बारहवीं अनुसूची में 18 विषय प्रदान किए गए हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। अब दोस्तों सबसे ज़्यादा जो सातवीं अनुसूची से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो उन क्वेश्चनों पर चर्चा कर लेते हैं, जैसे कि संघ सूची, आप लोगों को हमने बताया था कि सत्तानवे विषय संविधान लागू होने के समय थे, वर्तमान में सौ विषय हैं। तो संघ सूची में दोस्तों जनगणना, रेलवे, शेयर बाजार, युद्ध शांति और आयकर, बीमा, सेवा कर, विदेशी मामले, इन पर दोस्तों ये सब संघ सूची के अंतर्गत आते हैं। जनगणना बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जनगणना, रेलवे, शेयर बाजार, युद्ध और शांति, आयकर, बीमा, सेवा कर, विदेशी मामले आदि। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं इतने, इसलिए हमने लिखे हैं, तो इनको बहुत ध्यान से देखना। जनगणना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रेलवे ये दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और शेयर बाजार भी पूछा जाता है, पूछे तो दोस्तों सभी जाते हैं, लेकिन जनगणना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद राज्य सूची की बात करें तो दोस्तों राज्य सूची में पुलिस आती है, और दोस्तों ये पुलिस जो है ग्रामीण पुलिस या रेलवे पुलिस, सभी प्रकार की पुलिसें आती हैं इसमें। भूमि भूमि दोस्तों आती है, बाजार और मेले, दोस्तों हमने UP triple S C P T का प्रैक्टिस सेट कराया था, उसमें बाजार और मेले आया था। कृषि, पशुपालन, गैस, शराब, मनोरंजन, टोल टैक्स। दोस्तों टोल टैक्स मतलब पथकर, पथकर भी राज्य सूची के अंतर्गत आता है। लोक स्वास्थ्य, विद्युत, भू राजस्व, सट्टा या दोस्तों जुआ और कारागार आज राज्य सूची के अंतर्गत आते हैं। दोस्तों बहुत ध्यान से देख लेना और रट के जाना, इनसे क्वेश्चन बनेगा कि जनगणना संघ सूची का विषय है, पुलिस राज्य सूची का विषय है, बाजार एवं मेले राज्य सूची के अंतर्गत आते हैं, कृषि पशुपालन राज्य सूची के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद दोस्तों समवर्ती सूची, इससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनता है दोस्तों, क्योंकि समवर्ती सूची में शिक्षा, शिक्षा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों समवर्ती सूची में, वन, वन्य जीव, और दोस्तों क्वेश्चन यहाँ से बनता है जनसंख्या। जनगणना संघ सूची में है जबकि जनसंख्या समवर्ती सूची में। दोस्तों जनगणना संघ सूची में और जनसंख्या समवर्ती सूची में। तो समवर्ती सूची के दोस्तों ये देखो दोस्तों प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन आया था कि विवाह एवं विवाह विच्छेद किसमें है, तो समवर्ती सूची में है। कारखाने, सीआरपीसी और औद्योगिक विवाद, स्वच्छता, समाचार, परिवार नियोजन। दोस्तों शिक्षा, वन, वन्य जीव, जनसंख्या, परिवार नियोजन और विवाह एवं विच्छेद, ये सभी समवर्ती सूची में है। और दोस्तों समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई थी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी। और अगर वीडियो दोस्तों अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।